क्षें गाईज वेलकम बैक टूट टेकनो की मात देशिस खीमान अंदॉश्टों आज की वीडियो में हम फिर से एक जबर जब साग गेमिंग पीशे के बारे में बात करने वाले हैं और आज लेटेस्ट जेन आई 5 गेमिंग पीशे तो आज आज की वीडियो में मैं आपको जिस के बारे में बताऊंगा वो होगा लेटेस्ट जैन प्रोसेसर के साथ लेटेस्ट जैन एससडी के साथ और लेटेस्ट जैनरेशन का ग्राफिक कार्ड भी इस पे लगा होगा तो आज के टाइम पर यह जो कॉम्बिनेशन है बहुत टाइब कर लीजेगा और अगर आपको यह पर्सक्राइस करना है तो आप अमारे पास ने रूपलेस में आ सकते हैं यहां पर आपको काफी अच्छी प्राइस में मिल जाएगा और इस PC का जो एकजाक्ट बजट है वह यहां पर आप देख सकते हैं तो इस बजट का यह पीस या आप किसी दूसरे के लिए video rating करना चाहते हैं तो 4K लेवल तक की वीडियो rating आप काफी अच्छी तरीके से इस PC में कर पाऊगे और आप 1080P gaming काफी अच्छी तरीके से इस पर कर पाऊगे तो बात करते हैं उसके अलावा अगर आपको graphic designing के लिए चाहिए या किसी और काम के लिए चाहिए तो भी सारा काम इसमें हो जाएगा अब बात करते हैं इसमें के बारे में तो यहां पर जो सबसे पहले हम बात करते हैं की तो यहां पर हम करने वाले हैं आई फाइब फोर्टीन जैन का फोर्टीन फाइब जो काफी अच्छा प्रसेशर जो इस आज के टाइम पे बहुत ज्यादा सेल हो रहा है और प्रफोर्मेंस वाइज भी काफी अच्छा है आपको फोर्टीन कोर और टॉंटी थ्रेट्स मिल जाते हैं इसमें आपको फॉर्मेंस कोड़ और एक्षें स्कोर लग-लग मिल जाते हैं तो जो इसके ओमेंस को काफी बढ़िया बना देता है । तरीके के पोह में इसके लिए यह आफका बेस्ट प्रूसिसर आज darle के डाइम पे हैं चाहे आपको एड QUARनी हो चाहे आको गेमिंन करनी हो तो इस प्रूसिटर को अंया पर युज करने वाले हैं इसके बाद बात करते हैं दोस्तों मदरबोर्ड की तो हम यहाँ पर जो मदरबोर्ड यूज करेंगे वो यूज करेंगे MSI के तरफ से आने वाला B760ME जो की एक बजट मदरबोर्ड है इस परसेर के लिए फोर्टीन जन में वैंज कर पाँगे तो इस मदर वोर्ड को हमने इसे काफी अबहुत सारे मदरबोर्ड हैं अलाकि हमें पीसी बजट में बनाना है और आज के टाइम पे लोग इसी बजट में ढूंड रहे हैं इस बजट में ज्यादा सेल हो रहा है तो इस वैसे मैंने यहां पर इस बोर्ड को यूज किया हुआ है इस से उपर आप कोई साभी बोर्ड लगा सकते हो बहुत सारी बोर्ड आते हैं बॉंबर वाइप है हो गया और उसके अलावा बहुत सारी बोर्ड आपको मिल जाते हैं अच्छे वह कोई साभी आप लगा सकते हो फिलाल हमने इस बजट में इसको लिया हुआ इस बजट में आपको यही शूट करता है इसके बाद बात करते हैं एससडी की तो यहां पर जो हमने एससडी यूज किया आपको काफी अच्छी मिल जाएगी आपका सारा काम स्मूध तरीके से हो जाएगा चाहे वह गेमिंग हो चाहे वह एडिटिंग हो इसके बाद बात करते हैं यहां पर रैम की तो रैम भी हमने यहां पर डेडियार फाइब का एक्सपीजी की तरफ से आने वाला रैम यूज किया हुआ है जो कि आपको काफी अच्छे प्राइस में मिल जाता है तो यहां पर हमने अभी सिंगल इस्टिक यूज किया हुआ है 16GB का बाद में आप इसमें वन मोर इस्टिक लगा सकते हैं तो आपकी जो PCA काफी बढ़िया हो जाएगी इसके बाद बात करते हैं यहां प का गाफिक काड़ है जिसमें आपको 3072 कुड़ा कोर्स मिल जाते हैं और 8GB का वी रैम इस पर रहता है और साथ जादी एट के तक की डिस्प्ले को सपोर्ट करता है तो यहां पर आप इस गाफिक काड़ को यूज किया गया है जो की लेटेस रिसका और काफी ज्यादा अभी चैल हो रहा है इसके साथ ही यहां पर जो स्टी वर्ट का है और केविनेट की बात करो यहां पर बड़िया सा आईस मेस्टर की तरफ से आने वाला यह वाला केविनेट यहां पर किया गया है तो overall जो PC का budget है 79,000 इसका budget हो जाता है तो अगर आपको भी इस तरीके का PC बनवाना है तो आप आ सकते हैं यहाँ पर तो आपको आना है यहाँ पर 305 थार्ड फ्लोर में तो यहाँ पर आपको मिलेंगे साहिल वह या कैसे आप बढ़ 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 तो gaming PC मि हो जाएगी, shipping भी वह हód यहाँ और हैंफं के Leader को आपको कौटेशन देंगे और यहाँ पर यहांन सब्लड Way मिलेंगे यह आपको कौटेशन देंगे तो यहां पर आपकी पीसई Про recent वाला PC यहां पर आपको मिल जाएगा तो आप यहां पर आपको मिल जाएगा तो आप यहां प्रोड़क्टिविटी के रूप में भी यूज कर सकते हो ग्राफिक डिजाइनिंग कर सकते हो तो सारा काम आपका काफी अच्छी तरीके से हो जाएगा और वो भी काफी अच्छे बज़ेट में तो आज की टाइम पर यह बहुत ज्यादा सेल हो रहा है तो अगर आपको भी यह PC चाहिए तो आप मुझे वाटसप पर मैसेज कर सकते हो आपको डिक्सक्रिप्शन में वाटसप कर देना थेंको पर वाचिंग बाबाए